दान की खेती तो सभी लोग करते हैं, मगर सही समय पर सही तरीके से खेती संबंदिक पारिये को करने से उपच अच्छी होती है। चलिए, आज हम मिलाते हैं कुछ दीदी लोगों से, जिन्होंने खेती में कुछ मुख्य बातों पर समय पर ध्यान दिया, और अच्छा उपच प्राप्त किया सब्सक्राइब। देखिए, वी एक पेर के बाल चाहिए, कि तेसे, पहले ता हमरा इक खेत में चार, तीन, चार बोरा बोरा बोई तरह है, और हाई कठ्ठा केत है, लेकिन एम की बार, छासात बोरा जरूर होता है, जहां खाखरान आये काड़ान, धान बोर जाते है. हमरे नाम है Malti Devi, हमोने तरीका से दान रप ली है, वी टोरो भी देखिया उपली है, तो हम रान बीचरों कम लागा है, वी एक खेत में पांड़ा है, तो ही लोरो कम लागा है, और हमरा थाक पानी पतली है, तो खाक्रीयों काझ है, हमरा सवा कठा में तो हमरा बोरी चाहिवा बहुत सधारन बात हैं, बस ध्यान देवे के है, आट ते दस इंच के दूरी पर रुपाई करे के, जब दूद भर जा तो में पानी पटावी के, मत नाम है रिना देवी, ऐसे तो हम सबजी के खेती कराईत रही, लेकिन इस वार धियार्पी दिदी बताये लान कि नया तरीका से धान के खेती करूँ, और से ज़्यादा उबज होए, तो हम सच लियाई कि काहे नए एक बनाया तरीका से खेती करके देखिये लियाई, अब हम बटाये खेती लेके धान के रुपाई काई ली, बाल के किसान के ता कथा में पचास साथ किलो हो लग लेकिन हम राता एक उं में खाकरी बहुत कम हो लाई या दाना पुष्ट हो लाई बहुत खूद साहती, हम किसान से का चाहिले, एही ना चाहिले कि उवज अच्छा होए, उवज अच्छा होता है, तो हम से आगे विकास करवाई दा बालवाचा के परहवाई अच्छा से, इस तारीका ता हम रहा बहुत आसान लगला है, कोई भारी ना है, अपना हियो सा कर सक लिया है